आ जाओ, एक मेथड हम अपनी लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं, ठीक है। बायबैक कितने तरीके से होता है? तीन। पहला टेंडर, दूसरा ओपन, ओपन के अंदर दो थे, बुक बिल्डिंग और स्टॉक एक्सचेंज, तीसरा ऑड लॉट, ऑड लॉट अब खत्म, ठीक है। और क्या, स्टॉक एक्सचेंज का जो ओपन वाला था, सॉरी ओपन का जो स्टॉक एक्सचेंज था वो अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है, अभी कंप्लीट तरीके से खत्म नहीं हुआ, चल रहा है फेसेस में, ठीक है। चलिए अब इसी की बात हो रही है। ओपन मार्केट के दो टाइप थे, ओपन मार्केट के दो टाइप थे, स्टॉक एक्सचेंज थ्रू और बुक बिल्डिंग प्रोसेस। सबसे पहले स्टॉक एक्सचेंज पढ़ेंगे, ठीक है। पुराने की अगर मैं बात करूं, पुराने की बात करूं, यहाँ पे एक फिफ्टी परसेंट है, ये पुराना था, अमेंड होके इसको क्या कर दिया है, हम्म, इसमें भी है, हाँ इसमें भी है, ठीक है। अमेंड करके इसको क्या कर दिया है, सेवेंटी फाइव परसेंट, हाँ अमेंड करके क्या कर दिया इसे, सेवेंटी फाइव परसेंट। इनकेस बच्चा अगर आपको दोनों में याद करने में हो रही है तकलीफ तो हमेशा नया याद करना, मेरी तो रिक्वायरमेंट है दोनों याद करना, लेकिन स्टिल कॉम्प्लेक्स हो रहा है दिमाग में तो फिर नया ही करना, फिर पुराना छोड़ देना कि दीदी बहुत खिचड़ी पकड़ी है, बहुत सारी चीजें पढ़नी है, तो फिर हाँ नए को फिर पकड़ कर चलना, ठीक है, फिर पुराना छोड़ देना, लेकिन हाँ नया तो पकड़ना, कुछ भी नहीं पढ़ोगे ये नहीं चलेगा, ठीक। चलिए आ जाओ वापस वापस वापस। दो तरीके हैं, कितने तरीके हैं? दो। द कंपनी, आपकी बुक से अभी रीड कर रही हूँ, ठीक है। The company shall ensure fifty percent. अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं बच्चा, हम पढ़ रहे हैं ओपन मार्केट, हम पढ़ रहे हैं ओपन मार्केट, ठीक है। कंपनी को बोला है अगर आपने कौन सी मेथड ली बाय बैक का, ओपन मार्केट, तो आपके पास दो रूट है, या तो आप स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू चलिए या तो आप किसके चलो, बुक बिल्डिंग, ठीक है। इन्होंने कहा कंपनी ने डिसाइड किया है, कंपनी ने डिसाइड किया, क्या डिसाइड किया है मीटिंग में बैठकर कि हम चार करोड़ का, चार नहीं चलो चार सौ करोड़ कहते हैं, हम चार सौ करोड़ का बायबैक करने का सोच रहे हैं, एग्जाम्पल लिया मैंने, ठीक है। कितने का बायबैक करने का सोच रहे हैं, चार सौ करोड़ का। The company shall ensure at least fifty percent of the amount earmark. Earmark मतलब क्या, जो आपने डिसाइड किया था। कितना डिसाइड किया मैंने मेरे एग्जाम्पल में, चार सौ करोड़। कंपनी को साफ साफ बोल दिया है अगर आप ओपन मार्केट के थ्रू जा रहे हैं तो जितना भी आपने डिसाइड किया है, जितना भी आपने एयरमार्क किया है, उसका पचास परसेंट तो बायबैक पक्के से कर लेना, उसका पचास परसेंट बायबैक तो पक्के से कर लेना। तो भाई चार सौ करोड़ का पचास परसेंट कितना होता है, दो सौ करोड़। अब अमेंडमेंट के बाद अगर मैं बोलूं तो अमेंडमेंट ने क्या बोल दिया, इसे क्रॉस करके क्या बोल दिया है, सेवेंटी फाइव। क्या बोल दिया है, सेवेंटी फाइव। मतलब कि जो भी कंपनी डिसाइड कर रही है बायबैक का कंसिडरेशन, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट तो पक्के से वो बायबैक कर ले। जो भी, हम्म, हाँ 50 की जगह बस लिख दो, ये ओल्ड था, अब अमेंड होकर अमेंडमेंट 75 है, ठीक है। In the resolution of the board of director, अब आपकी मीटिंग में जो भी डिसाइड हुआ बोर्ड रेजोल्यूशन में, बोर्ड रेजोल्यूशन में मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग 400 हुआ या फिर स्पेशल रेजोल्यूशन में जो भी आपका डिसाइड हुआ, utilise for the buy back the share and any other specified security. तो इन शॉर्ट जितना भी आप डिसाइड करोगे तो प्लीज पक्के से आप ये इंश्योर करना उसका 50% तो बाय बैक कर ले, क्योंकि ये तो ऑप्शन है, ये ऑप्शन है, हमने सबको दिया, जरूरी नहीं ऑप्शन सारे ऑप्ट करे। इन्होंने कहा कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है 50% ओल्ड और नया क्या बोलता है 75% तो पक्के से बाय बैक करना है, अगर नहीं हुआ तो क्या सारी चीजें वापस फिर से रिटर्न करनी पड़ जाएगी अगर आप ओपन मार्केट से जा रहे हो तो। क्लियर है? चलिए अमेंडेड चीजें ने पहला तो ये मैंने आपको बता दिया, ये मैंने बता दिया, बस आपके सामने एक बार रीड करूँ। The company shall ensure at least कितना 75% of the amount earmarked for the buyback is utilized for the buyback share of the any other, ये सेम लिखा है। अब उन्होंने पुराना बताया, the minimum utilization of the amount पुराने टाइम पे कितना था, 50% था, जो इंक्रीज हो गया कितना हो गया 75%। पहला पॉइंट क्लियर है। चलिए अब इन्होंने कहा कि मिनिमम कितना परसेंट, 40%। मिनिमम कितना परसेंट, 40%। 40% of the amount earmarked for the buyback specified in the resolution of the board of directors, special resolution, utilized within, क्या लिखा है, initial half of the specified duration. Buyback करने में, बायबैक को कितने टाइम पे खत्म हो जाना चाहिए, एक साल के अंदर, एक साल के अंदर, ठीक है। चलिए एक साल के अंदर बायबैक खत्म हो जाना चाहिए, तो हाफ में आपका 40% अचीव हो जाए, हाफ ड्यूरेशन में क्या हो जाए, 40% अचीव हो जाए। वापस हम पढ़ रहे हैं बायबैक हो रहा है ओपन मार्केट, ओपन मार्केट में हम या तो स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू जा रहे हैं या तो हम बुक बिल्डिंग, मतलब ओपन मार्केट में हमने क्या करके रखा है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में बैठा है हमारा मर्चेंट बैंकर, और मर्चेंट बैंकर क्या कर रहा है, मार्केट से शेयर्स को बाय बैक कर रहा है। बात समझ में आ रही है? वापस मैं आपको बता रही हूँ ओपन मार्केट का स्टॉक एक्सचेंज, मैं आपको क्या बता रही हूँ, ओपन मार्केट का स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। अभी तक जब हमने टेंडर ऑफर से पहली वाली मेथड पढ़ी थी उसमें क्या था, सबके घर में लेटर डिस्पैच कर दिया था, सबके घर पे क्या कर दिया था, लेटर डिस्पैच, घर पे आ गया, रीड करो, इंटरेस्टेड हो बाय बैक करने में दे दो हमें, खत्म। अब घर पे डिस्पैच ही नहीं हो रहा है, घर पे डिस्पैच हो रहा है क्या, नहीं। अब क्या हो रहा है, stock exchange, Bombay stock exchange में हमने अपने मर्चेंट बैंकर को भेजा, हम कौन, हम कंपनी, हम कंपनी ने अपने मर्चेंट बैंकर को बैठाया और बोला कि मार्केट से खरीदना चालू कर दे एक अच्छे प्राइस कोट कर कर, ठीक है। कंपनी का प्लान है 400 करोड़ का, 400 करोड़ का प्लान है, तो साफ साफ बोल दिया जितना आपका डिसाइड हुआ है 400 करोड़ उसका 50 पुराना, रुक जाओ भैया, पुराना क्या था 50%, नया क्या बोलता है 75% तो पक्के से अचीव कर लेना। ये सारी चीजें आपको जल्दी जल्दी करनी है, ठीक है। हमारी प्लानिंग है कि हम इसे 3 महीने में खत्म करेंगे, हमारी प्लानिंग है इसको कितने महीने में, 3 महीने में खत्म करेंगे, ठीक है। तो 400 करोड़ हमें 3 महीने में करना है, तो प्लीज आधे में, 3 महीने का आधा कितना होता है, डेढ़ महीने में हमें 40% अचीव कर लेना है, डेढ़ महीने में हमें 40% अचीव कर लेना है। एक बार और फिर से साथ में रीड करें। The company shall ensure the minimum 40% of the amount earmarked for the buyback as specified in the resolution. अब आपने जो रेजोल्यूशन में डिसाइड किया, मैंने एग्जांपल में आपको कितना बताया, 400 करोड़ बताया, ठीक है। तो उन्होंने कहा है जो कुछ भी है प्लीज वो यूटिलाइज होना चाहिए विद इन दी, वो आपका आ जाना चाहिए initial half of the specified duration, जो भी स्पेसिफाइड ड्यूरेशन है। बात समझ में आई? 6 महीने का है तो 3 महीने में लेके आ जाओ, 8 महीने का तो भैया 4 महीने में लेके आ जाओ। बात समझ में आ गई? ओपन मार्केट से मर्चेंट बैंकर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये आपको फॉर्मेलिटीज करनी पड़ेगी। डन। चलिए अब आ जाओ। अब इन्होंने कहा कि दूसरी प्रोसेस स्टार्ट होती है यहाँ से हमारी। सबसे पहले ओपन ऑफर किससे कर रहे हैं? Through stock exchange. किससे कर रहे हैं? Through stock exchange. अब देखो कुछ बातें तो आपको सिमिलर मिलेगी, कुछ बातें आपको सिमिलर मिलेंगी। पहला, the company buy back only, क्या लिखा है? Stock exchange. वो स्टॉक एक्सचेंज कैसा होना चाहिए? नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल, बोले तो बॉम्बे और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो नेशनल लेवल में चलता है। दो स्टॉक एक्सचेंज पूरी इंडिया में नेशनल लेवल में चलते हैं। उन्होंने कहा कि ये जो प्रोसेस है ना, ये बॉम्बे और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में होगी। पहला पॉइंट क्लियर है, ये अब जनरल बात है, ये प्री कंडीशंस है। बायबैक लाने से पहले, इस मेथड को सेलेक्ट करने से पहले इन बातों का ख्याल रखो। नेक्स्ट क्या लिखा है? बायबैक ऑफ द शेयर जो भी हो रहा है through stock exchange not be from the, क्या लिखा है? प्रमोटर और person in control of the company. जब आप बायबैक करेंगे तो इसमें प्रमोटर नहीं होगा इंक्लूड, मतलब प्रमोटर से बायबैक नहीं करना है, प्रमोटर से शेयर्स वापस नहीं खरीदने और ना उस पर्सन से खरीदना है जो इस कंपनी को क्या करता है, कंट्रोल करता है। जनरल बातें, अभी तक जनरल बातें। नेक्स्ट क्या लिखा है? बायबैक ऑफ द शेयर जो हो रहा है सिक्योरिटी ओनली ऑर्डर, क्या लिखा है? मैचिंग मैकेनिज्म। अब थोड़ा सा समझो स्टॉक मार्केट में चीजें कैसे होती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कोट किया कि मुझे 100 शेयर चाहिए, मैं मर्चेंट बैंकर हूं, मैंने कोट किया मुझे 100 शेयर चाहिए 2000 रुपए के। क्या लिखा मैंने? मुझे 100 शेयर चाहिए, कितने के चाहिए? 2000 रुपए के। ये मैंने ऐसा ऑर्डर डाल दिया। वहां से किसी ने डाला कि मैं 100 शेयर बेचूंगा 3000 में, क्या मैच हुआ क्या? किसी ने बोला मैं 100 शेयर बेचूंगा 1500 में, क्या मैच हुआ क्या? मतलब मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या? किसी ने डाला कि मैं 100 शेयर बेचूंगा कितने में? 2000 में, तो ये क्या होता है? मैचिंग कॉन्सेप्ट। हमने यहाँ से डाल दिया, अपने नंबर ऑफ शेयर्स डाल दिए, अपने नंबर ऑफ प्राइस डाल दिए। सामने वाले ने भी अगर ये डाला तो ये दोनों मैच हो जाएंगे और हमारा क्या हो जाएगा बच्चा, स्टॉक एक्सचेंज में डील फाइनल हो जाएगी। तो इन्हें बोलते हैं मैचिंग कंसेप्ट। तो यहाँ पे उन्होंने बस यही बताया है कि स्टॉक एक्सचेंज में जो काम होता है ना वो कैसे होता है बच्चा, ऑर्डर मैचिंग कंसेप्ट के हिसाब से। तो मर्चेंट बैंकर जो यहाँ पे डीले कर रहा है, मर्चेंट बैंकर जो यहाँ पे शेयर्स खरीद रहा है, तो कैसे करेगा, मैचिंग कंसेप्ट के बेस में ही होगा। ये बात समझ में आ गई? एक्सेप्ट एक्सेप्शन, मतलब ये काम नहीं करेगा। अब मैचिंग कंसेप्ट की थोड़ी सी टेक्निकल चीजें होती है जो बहुत ज्यादा डिटेलिंग है, इतनी डिटेलिंग इन्होंने बताई नहीं है, बस उन्होंने बोल दिया, क्या बोल दिया है, ऑल और नन अदर मैचिंग। अब मैचिंग कंसेप्ट के अंदर ना बहुत सारी सब कैटेगरीज होती है, उसमें से एक कैटेगरी होती है कि हम जब हम मैच करेंगे तो आप मैच किससे करवाना चाहते हो, थोड़ा सा रेंज आसपास है, एकदम एग्जैक्ट है, या थोड़ा सा इधर उधर है। तो इन्होंने बोल दिया अगर आपने इस वाला ऑप्शन को ऑप्ट किया है, क्या कौन सा, ऑल और नन, आप ऑल कर लो या फिर नन, ये भी एक ऑर्डर मैचिंग होता है, इसको छोड़कर बाकी सारी चीजें क्या हो जाएँगी, अलाउड है। हम कर क्या रहे, बाय बैक कर रहे। कौन सी मेथड हमने सेलेक्ट करी, ओपन मार्केट की स्टॉक एक्सचेंज। ये क्या बोल रहा है कि भाई पहले तो नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल होना चाहिए, दूसरा क्या बोल रहा है, प्रमोटर से मत लेना या और उस बंदे से मत लेना जो कंट्रोल कर रहा है। तीसरा मैचिंग कॉन्सेप्ट में ही चलेगा, एक्सेप्ट इसको भी अलाउ कर लिया जाएगा। इन्होंने क्या बोला, हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, मैचिंग वालों को अलाउ करेंगे, बाकी सबको अलाउ नहीं करेंगे, ये बोला। लेकिन ये वाला एक्सेप्ट दिस, इसे भी अलाउ कर लिया जाएगा। बात समझ में आ गई? चलो अब ये क्या लिखा है, वापस वापस रुको रुको, ये क्या बोल रहा है, बायबैक जो किया जाएगा वो बस किसमें किया जाएगा, ओनली मैचिंग कंसेप्ट। इसका मतलब वो क्या बोलना चाह रहे हैं, बस इसी को किया जाएगा, इसके अलावा किसी और को नहीं, ठीक है, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट इसे भी इंक्लूड कर लिया जाएगा। ये नेगेटिव नेगेटिव लिखा है, ठीक है। इन्होंने बोला हम इसी को करेंगे, इसके अलावा किसी और को नहीं, लेकिन एक्सेप्ट दिस मतलब इसे भी कर लिया जाएगा। ये एक्चुअल में डबल नेगेटिव है, इस कारण से पॉजिटिव हो जा रहा है, ठीक है। चलो हेडिंग बताओ क्या लिखा है, disclosures, filing requirement and timeline of the public announcement. जहाँ पब्लिक अनाउंसमेंट हो गया तो जो पुरानी वाली जो हमने मेथड पढ़ी थी तो काफी कुछ सेम मिलेगी। आ जाओ, कंपनी को अपॉइंट करना मर्चेंट बैंकर, क्या वहाँ पे भी करना था? हाँ। कंपनी को पब्लिक अनाउंसमेंट करना था, क्या वहाँ पे भी करना था? हाँ, बिल्कुल सेम। पब्लिक अनाउंसमेंट आ गई तो बिल्कुल सेम डिक्टो जो टेंडर ऑफर की तरह है, लिख दो सेम एज टेंडर ऑफर। इन्होंने डिटेल में नहीं बताया, बस क्या रेफरेंस दे दिया है कि भाई टेंडर ऑफर जैसा सेम है ना, ठीक है। टेंडर ऑफर में क्या था, हिंदी इंग्लिश न्यूज़पेपर दो दिन के अंदर दे दो। फिर वहाँ से क्या करना था, सेम डे साइमल्टेनियसली सेबी को देना, पुराना बोल रहा था सेबी को देना, और नया क्या बोल रहा था, सेबी को भी देना और स्टॉक एक्सचेंज को भी, ठीक है। Public announcement within two working days, two working days कहाँ से करते हैं, वही डायरेक्टर रेजोल्यूशन, वही स्पेशल रेजोल्यूशन। देखो पोस्टल बैलेट लिखा है, हमेशा लिखा रहता है, आपके आंसर में भी पोस्टल बैलेट होना चाहिए। पहले दो पॉइंट समझ में आए, सेम है, रिपीट है, टेंडर ऑफर जैसा है, ठीक है। चलिए अब ये साइमल्टेनियस वाली चीजें चेंज हो जाएँगी। साइमल्टेनियस वाली चीजें क्यों चेंज हो रही है, यहाँ बोलता है कॉपी आपको सेबी को देना है, और नया बोलता है सेबी को भी देना है और स्टॉक एक्सचेंज को भी। लेकिन हाँ चलो वापस वापस, और हमने उसमें क्या पढ़ा था ये बताओ, स्टॉक एक्सचेंज को देना था ना, तो स्टॉक एक्सचेंज की रिस्पॉन्सिबिलिटी आके स्प्रेड करने की, फिर क्या था वेबसाइट में भी शो करना है, किस किस वेबसाइट थी, चलो वेरी गुड, सेम बात है जो आपने बोला ना, सेम टेंडर ऑफर जैसा। क्या लिखा है? साइमल्टेनियसली पब्लिक अनाउंसमेंट फाइल कॉपी किसको? सेबी को भी और स्टॉक एक्सचेंज। रिपीट। फिर क्या लिखा है? जो स्टॉक एक्सचेंज है डिसेमिनेट करेगा public announcement to the public. फिर ये वेबसाइट में जाएगी, वेबसाइट किसके? स्टॉक एक्सचेंज के, मर्चेंट बैंकर के, कंपनी के। ठीक है, समझ में आया? रिपीट है, ठीक। चलिए यहाँ तक सेम। अब एक चीज और एड ऑन करनी है, ये आपको मिल जाएगा बच्चा, लोड मत लो। क्या लिखा है? बायबैक जो थ्रू कर रहे हो स्टॉक एक्सचेंज ही कर रहे हो, ठीक है। इन्होंने कहा कि प्लीज उन्हीं शेयर्स को खरीदना जो क्या है, उन्हीं शेयर्स को खरीदना जो फ्रिक्वेंटली ट्रेड है। चलिए एक नया कंसेप्ट है, समझना है। फ्रिक्वेंटली ट्रेडेड शेयर्स क्या होते हैं? जो मार्केट में फ्रिक्वेंटली खरीदा बेचा जा रहा है। मैं कह रही हूँ रिलायंस की कंपनी के शेयर्स फ्रिक्वेंटली ट्रेड है, क्यों है? क्योंकि मार्केट में इसकी डिमांड है, हर कोई चाहता है खरीदना। टाटा के शेयर्स, मतलब एक अच्छी कंपनी जिसकी गुडविल अच्छी हो, उसके मार्केट में शेयर्स अच्छे से ट्रेड हो रहे होंगे, ठीक है। अब जिसके ट्रेड नहीं हो रहे होंगे उसे हम क्या बोलेंगे? इनफ्रिक्वेंटली ट्रेडेड, ठीक है। एक होता है फ्रिक्वेंटली ट्रेड, एक होता है इनफ्रिक्वेंटली। लेकिन पता कैसे चलेगा कि किसे फ्रिक्वेंटली बोलना है, किसको इनफ्रिक्वेंटली? हम कह रहे हैं जिसकी कंपनी का नाम फेमस है। लॉ ने बोला कि नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, एक लिमिट तय कर दी जाएगी। जिस कंपनी के पूरा साल भर हम ट्रेडिंग देखेंगे, जिस कंपनी के साल भर जो ट्रेडिंग है दस परसेंट से ऊपर हो रही है, ट्रेडिंग मतलब खरीदना बेचना, खरीदना बेचना बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंटली हो रहा है, वो टेन परसेंट से ज्यादा हो रहा है, तो मान लिया जाएगा वो फ्रिक्वेंटली ट्रेड कर रहा है। जिस कंपनी के शेयर दस परसेंट से कम, मतलब नौ परसेंट ट्रेडिंग हो रही है, आठ परसेंट हो रही है, चार परसेंट बस ट्रेड होता है, दो परसेंट बस ट्रेड होता है, मतलब कंपनी के शेयर्स बस पांच परसेंट ट्रेड हो रहे हैं, मतलब वो कंपनी इनफ्रिक्वेंटली ट्रेड की कैटेगरी में आता है। बात समझ में आ गई? आगे चल के डेफिनेशन यूज होगी। तो फ्रिक्वेंटली ट्रेड मतलब क्या होता है? टेन परसेंट से ज्यादा की ट्रेडिंग है तो फ्रिक्वेंटली, टेन परसेंट से कम की ट्रेडिंग है तो इनफ्रिक्वेंटली। और इसकी डिटेलिंग आगे चल के हम पढ़ेंगे, अभी शॉर्ट में इंट्रोडक्शन बता दिया। इन शॉर्ट अगर हम बायबैक करने जा रहे हैं ना, ये वाला ऑप्शन कौन ऑप्ट करेगा? वही कंपनी ऑप्ट करेगी जिसकी मार्केट में क्या है, शेयर्स क्या हो रहे, फ्रिक्वेंटली ट्रेड हो रहे। अब मर्चेंट बैंकर खरीदने बैठा है, कोई बेचने को तैयार नहीं, किसी के पास है ही नहीं, तो बच्चा वो कैसे खरीदेगा, मुश्किल होगी ना। तो मर्चेंट बैंकर उन्हीं शेयर्स को वो खरीदने बेचने में आए जब उसकी कंपनी के शेयर्स क्या हो, फ्रिक्वेंटली ट्रेड हो रहे हो। बात समझ में आ गई? चलिए नेक्स्ट एक और बात, buyback through the stock exchange shall be subject to restriction on the placement of the bids, price, volume as specified. कुछ नहीं, यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जो आपको फुलफिल करनी पड़ेंगी। अभी बस इसे ही समझना, आगे कंटिन्यू कर रही हूँ। चलिए वापस हम क्या पढ़ रहे हैं, बायबैक कर रहे हैं किससे थ्रू, स्टॉक एक्सचेंज। पहला पॉइंट क्या बोलता है, नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल होना चाहिए। यहाँ पे दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, प्रमोटर से मत खरीदना, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या बोलता है, मैचिंग कंसेप्ट में चलेंगे एक्सेप्ट दिस, ठीक है, इसे भी indirectly include. Next merchant banker appoint करो, दो दिन के अंदर पब्लिक अनाउंसमेंट करो, ठीक है। फिर यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, साइमल्टेनियसली से भी, लेकिन हाँ नया में हमने अभी थोड़ी सी डिटेलिंग पढ़ी, ठीक। चलिए पब्लिक अनाउंसमेंट में डिटेल में लिखा होना चाहिए, ये भी डिस्क्लोजर देना अपने ब्रोकर की, अपने स्टॉक एक्सचेंज की। कौन सा आपका स्टॉक एक्सचेंज है, मेरे शेयर्स, मैंने पब्लिक अनाउंसमेंट लेके कि कंपनी बायबैक लेके आना चाहती है। इस पब्लिक अनाउंसमेंट में ये भी बताया होना चाहिए मेरा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, कौन ब्रोकर्स है मेरे, इनकी पूरी डिटेलिंग आपको पहले ही पब्लिक अनाउंसमेंट में बतानी होगी। तो ये जनरल बात है। नीचे एक छोटी सी बात लिखी है, उन्होंने कहा कोई ड्राफ्ट लेटर ऑफर नहीं आता। क्यों नहीं आता? नहीं, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज से खरीद रहे हैं ना, जब हम स्टॉक एक्सचेंज से खरीदते तो ड्राफ्ट लेटर ऑफर की जरूरत ही नहीं है, ना ड्राफ्ट की जरूरत है ना नॉर्मल लेटर ऑफर की जरूरत है। वहाँ हमने दूसरी मेथड में पढ़ा लेटर ऑफर की तो जरूरत पड़ती है, भले अब न्यू अमेंडमेंट ने उन्होंने बोला ड्राफ्ट हटा दिया, यहाँ लेटर ऑफर नाम की चीज नहीं आती क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट हमारा मर्चेंट बैंकर कहाँ से खरीद रहा है, स्टॉक एक्सचेंज से खरीद रहा है। बात समझ में आ गई? चलिए opening of the offer on the stock exchange, अब हमें ओपन करना पड़ेगा। Identify the company as a purchaser. अब कंपनी खुद खरीद रही है ना, लेकिन कंपनी खुद नहीं खरीद रही, कंपनी ने किसको बैठा दिया, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मर्चेंट बैंकर को दे दी। आइडेंटिफाई द कंपनी, कंपनी यहाँ पे परचेजर बन के घूम रही है कि हम अपनी कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहते हैं। Appeared on the electronic screen, हाँ ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन के सामने वो खरीदना चालू करिए स्टॉक मार्केट के अंदर से। ये अमेंड हो चुका है, अभी पहले पुराना बता रही हूँ। Buyback offer shall be open not later than, buyback का ऑफर ओपन हो जाना चाहिए सात दिन के अंदर। टेंडर में हमने क्या पढ़ा था, नया वाला टेंडर में हमने क्या पढ़ा था, पुराना बोलता है पाँच दिन के अंदर ओपन हो जाना चाहिए और ओपन होगा दस दिन के लिए। नया बोलता है चार दिन के अंदर ओपन हो जाना चाहिए और ओपन होगा पाँच दिन। समझ में आया? ठीक है, कंफ्यूज रहोगे तो क्या याद करना, बस नया वाला। ठीक है, अब यहाँ पे दूसरी स्टेप चल रहा है ना, दूसरी मेथड चल रही है। ये मेथड बोलता है कितने दिन में ओपन हो जाना चाहिए, सात दिन के अंदर। कब तक ओपन रहेगा, क्लोज होगा छह महीने from the date of opening of the offer. छह महीने का ड्यूरेशन। क्यों छह महीने का ड्यूरेशन बच्चा, ये स्टॉक मार्केट में है। इससे पहले हम क्या कर रहे थे, सबके घर में लेटर पहुँचा दिया था, लेटर पहुँचा दिया था, बोला पढ़ लो, देख लो, समझ लो और एक्सेप्ट करो, हमने विंडो ओपन रखी है, आ जाओ। यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, यहाँ मर्चेंट बैंकर स्टॉक मार्केट से खरीद रहा है। तो जब वो स्टॉक मार्केट से खरीद रहा है तो वो कैसे खरीद रहा होगा बच्चों, धीरे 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 करके खरीद रहा होगा। तो इसने क्या बोल दिया है कि भाई आपके लिए विंडो सात दिन से छह महीने तक ओपन रहेगी। मर्चेंट बैंकर इसमें धीरे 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 खरीदता रहेगा क्योंकि ये तो मैचिंग कॉन्सेप्ट है ना, जरूरी थोड़ा ना एक बार में सब मैच हो जाए। समझ में आ रहा है? तो कब ओपन हो जाना चाहिए, not later than, open not later than seven days from the date of the public announcement. कहां से? पब्लिक अनाउंसमेंट से सात दिन के अंदर। और शैल बी क्लोज, कब क्लोज होगा, छह महीने। छह महीने कहां से, जब ओपनिंग हुआ, मतलब छह महीने के लिए ओपन रहेगा, ये बोल सकती हूँ। ठीक है, ये था पुराना। ठीक है, अभी पहले पुराना ही करवाऊं क्योंकि अभी नया बोलूंगा तो कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, सबसेक्वेंट कंप्लायंसेस क्या बोल रहा है, Company shall submit information, company को सारी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। जो भी बाय बैक में वो दे रहा है, किसको इन्फॉर्मेशन देनी है? स्टॉक एक्सचेंज को डेली बेसिस में। मर्चेंट बैंकर बैठ के डेली डेली खरीद रहा है, छह महीने के लिए विंडो ओपन है, कितने महीने के लिए विंडो ओपन है? छह महीने के लिए। मर्चेंट बैंकर डेली डेली जितना खरीद रहा है इसकी रिपोर्टिंग बस करते रहना होगा, किसको? स्टॉक एक्सचेंज को, डेली बेसिस में, ठीक है। Same to be uploaded official website, stock exchange की वेबसाइट और कंपनी की वेबसाइट में दिखता रहेगा कि अभी हमने इतने शेयर्स खरीद लिए, अभी हमने इतने शेयर्स खरीद लिए। अभी हमने ऊपर कुछ एक डिटेलिंग पढ़ी थी कि जितना भी आपने, जितना भी आपने सोचा है, प्लान किया है 400 करोड़ का, उसका कितना हो जाना चाहिए? नया बोलता है 75% अचीव कर लेना चाहिए, ठीक है। और नए में हमने एक और चीज पढ़ी थी कि आधे टाइम पर 40%। अब जैसे छह महीने बोला है तो भैया आपको क्या करना चाहिए, तीन महीने में 40% खरीद लेना है। ये क्राइटेरिया सेट किए हैं, ठीक। हम्म, हम्म, हम्म। स्टॉक एक्सचेंज को देनी है। हम्म। हाँ, कुछ नहीं, सारी चीजें इलेक्ट्रॉनिक है, ऐसे फॉर्म नहीं फिल करना होता, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म होता है, ठीक है। एक फॉर्म रहेगा, उस फॉर्म को फिल करो कि हमने इतना इतना खरीद लिया है, ये आप किसको बता दो, स्टॉक एक्सचेंज को, और कंपनी खुद अपनी वेबसाइट में बस दिखने लगेगा कि इतने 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 खरीद लिए। यस, लिस्टेड कंपनी में फॉर्मेलिटीज बहुत होती है, करना पड़ता है, ये सच है। और ये तो अभी कुछ नहीं पढ़ा, अभी आ जाओ और रेगुलेशंस सब सब सब, ये अभी एक काम है, हाँ ये अभी एक काम है, इसके अलावा और होते हैं, ठीक है। अब देखो होता क्या है, जितने भी सीएस बन चुके हैं अब वो रिपीटेटिव चीजें खुद तो करेंगे नहीं, इन सब में आ जाते हैं आर्टिकल, ये सारे काम आर्टिकल करेंगे, ठीक है, वो थोड़ा सा दिमागदार वाला काम करेंगे, ठीक है। फिर तुम लोग आर्टिकल सीएस बन जाओगे, तुम दिमागदार वाला काम करोगे, तुम्हारे अंडर फिर दूसरे आर्टिकल करेंगे, तो ये प्रोसेस है, क्योंकि ये तो लर्निंग्स है ना, आप नहीं करोगे वही करता रहेगा तो फिर आपको नहीं सीखने को मिलेगा। और ये रिपीटेटिव चीजें तो अवॉइड करना है ना, किसी और को टिकानी है अपन को, अपन को दिमाग वाला काम करना है, आइडियाज देने हैं, ठीक है, हाँ ये करना पड़ेगा। चलिए क्लियर हो गया। Next, the procedure for the buy back shares. इन्होंने कहा, अब समझो ये क्या लिखा है बच्चों, फोर्थ पॉइंट तक समझ में आया। वापस पहला पॉइंट, बाय बैक करने से पहले कुछ प्री कंडीशंस। दूसरा क्या बोल रहा है, कुछ डिस्क्लोजर, फाइलिंग रिक्वायरमेंट है, टाइमलाइन है पब्लिक अनाउंसमेंट की। तीसरा हमने क्या बोला, विंडो ओपन हो जानी चाहिए सात दिन के अंदर, और ओपन रहेगी कितने, छह महीने तक। सबसेक्वेंट कंप्लायंस उन्होंने क्या बोला कि भैया डेली बेसिस में बताते रहने का, ठीक, अपलोड कर देना वेबसाइट में भी, स्टॉक एक्सचेंज को डेली बेसिस में बता रहे हो, स्टॉक एक्सचेंज इसे वेबसाइट में डाल देगा, कंपनी खुद भी अपनी वेबसाइट में डाल देगी। आ जाओ नेक्स्ट हेडिंग क्या लिखा है, हम प्रोसीजर पढ़ने वाले बाय बैक का, लेकिन किसका, फिजिकल फॉर्म। अब देखो फिर से बता रही हूँ, फिजिकल फॉर्म चीजें ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है, लेकिन फिर भी जो थोड़ा बहुत एक परसेंट भी चल रहा है उसके लिए प्रोसेस है। मान लो तुम्हारे पास शेयर्स फिजिकल फॉर्म में, अब बाय बैक करना है, तो तुम्हारा फिजिकल फॉर्म का जो शेयर्स है, ठीक है, इसे कैसे बाय बैक किया जाएगा? स्टॉक एक्सचेंज से रिक्वेस्ट करो, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, हमारे कुछ शेयर होल्डर्स हैं जिनके पास शेयर्स क्या है फिजिकल फॉर्म में, उनके लिए एक सेपरेट विंडो ओपन करो।
उनके लिए क्या करना पड़ेगा, एक सेपरेट विंडो। नॉर्मल जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में वो जो विंडो ओपन है जिसमें ये काम हो रहा है वो अलग है, इनके लिए एक सेपरेट एक फैसिलिटी दी जाएगी। Separate window shall be created by the stock exchange which shall be remain open during the period of buyback. ये छह महीने तक जो बायबैक पीरियड हमने स्टॉक मार्केट में चलाया, आपके लिए एक अलग से विंडो ओपन किया, आओ यहाँ पे फिजिकल शेयर्स लेके आओ, इसको हम खरीदना बेचना अलग तरीके से करेंगे। तो अलग से ये फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है by the Bombay stock exchange in the request of company. बात समझ में आई पक्का? Next, the company shall buy back the shares, physical shares only through separate window के थ्रू ही आएगा, अदरवाइज वो नहीं आएगा। After verification of the identity and address of the eligible shareholder by the broker. बीच में ब्रोकर्स आ जाएंगे, ये ब्रोकर एक बार इन्हें चेक करेंगे, फेक लोग तो नहीं आए हैं, सही शेयर होल्डर्स ही तो हैं, तो एक बार चेक किया जाएगा, तब जाके ये सेपरेट विंडो से बाय बैक होगा। पहला दूसरा समझ में आया, पहला बोलता है सेपरेट विंडो की फैसिलिटी, दूसरा बोलता है एक बार वेरीफाई किया जाएगा बाय the broker तब खरीदा जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट, अब प्राइस कैसे डिसाइड की जाएगी, समझना, प्राइस कैसे डिसाइड की जाएगी। इन्होंने कहा प्राइस डिसाइड करने का ना एक कैलकुलेशन है, एक मेथड है, इसे हम बोलते हैं वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस। वापस मेथड है वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस। आपके सिलेबस में ये मेथड नहीं बताई है, लेकिन होता कैसे थोड़ा सा समझना। वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस पूरे एक हफ्ते का, इसे क्या किया जाता है, एक हफ्ते का, एक हफ्ते में बच्चा स्टॉक मार्केट दो दिन बंद रहता है। कब कब बंद रहता है? Saturday and Sunday. तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, इन पांच दिनों की बात हो रही है अगर वीक की बात करें तो। इन पांच दिनों में क्या होता है, किस प्राइस में खरीदा गया, कितने कितने शेयर्स कितने कितने प्राइस में, समझना। फॉर एग्जाम्पल हमने कहा कि भैया पांच शेयर्स खरीदे गए थे सौ रुपए में, ठीक है, ये शेयर्स है, नंबर ऑफ शेयर्स है, और ये क्या है, प्राइस है। थोड़ा ना स्टैटिस्टिक्स याद आना चाहिए तुम लोगों को, ठीक है, बचपन में स्टैटिस्टिक्स इसीलिए सिखाया जाता था कि ये सारी चीजें आए, ठीक है। तो नंबर ऑफ शेयर्स पांच है, तो कैसे फ्रीक्वेंसी और इसे एक्स बोल सकती हूँ। स्टैटिस्टिक्स में ये सीखते थे ना, एक तरफ मार्क्स लिखे रहते थे, एक तरफ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखे रहते थे, ठीक है। तो ये दस, दस शेयर्स हैं, ठीक है, डेढ़ सौ में बिके, ये बीस शेयर्स है दो सौ में बिके। तो इस तरीके से कैलकुलेशन किया जाता है, वेटेड, इस तरीके से कैलकुलेशन किया जाता है वेटेड एवरेज प्राइस का। पूरे हफ्ते भर में जितना क्या खरीदा गया है इससे निकाला जाएगा आपकी एक प्राइस। ये प्राइस लेकिन स्टॉक मार्केट में कितना खरीदा बेचा गया उससे डिसाइड किया जाएगा। वापस हम पढ़ रहे फिजिकल शेयर्स क्या करने हैं, बाय बैक करना है, सेपरेट विंडो ओपन कर दिया, इसकी प्राइस क्या होगी, इन्होंने कहा कि हम स्टॉक मार्केट में देखेंगे, हम स्टॉक मार्केट में देखेंगे कितने प्राइस में खरीदा बेचा जा रहा है, उस प्राइस में ही क्या करेंगे, इसका एक एवरेज निकालेंगे, वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस निकालेंगे और उस प्राइस में बाय बैक को हम दे देंगे फिजिकल वाले शेयर्स। इसमें बोल रहे हैं ये जो कैलकुलेशन की जाएगी इसमें फिजिकल फॉर्म वाली चीजें नहीं की जाएगी, क्योंकि हम किसकी बात करें, ऑनलाइन जो स्टॉक मार्केट में हो रहा है, ठीक है, ड्यूरिंग the calendar week. इस कैलेंडर वीक में जितना खरीदा बेचा गया उसी प्राइस में फिजिकल वालों तुमको हम ये शेयर्स बाय बैक कर लेंगे, तुम्हें पैसे दे देंगे और बदले में शेयर्स ले लेंगे। यहाँ तक चीज क्लियर है।
मान लो हो सकता है पूरे छह महीने के लिए विंडो ओपन है ना, किसी एक आध हफ्ते में खरीदा बेचा नहीं गया, तो क्या करेंगे? इन्होंने कहा कि पिछला हफ्ता पुराना देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्या लिखा है? फर्स्ट कैलेंडर ईयर हम हमेशा देखते हैं, लेकिन मार्केट प्राइस में अगर समझ लो no shares, no shares brought back in during the calendar week preceding week when the company has last brought back. Last जब उसने बाय बैक किया, पुराना हफ्ता देख के हम काम चला लेंगे। वापस हम क्या पढ़ रहे हैं? फिजिकल शेयर्स के बाय बैक की बात करें, फिजिकल शेयर्स के बाय बैक की बात करें। ये कह रहे हैं भैया क्या प्राइस डिसाइड होगा? इन्होंने कहा प्राइस डिसाइड करेंगे during, during the week, during the week, वो जो वीक जो चल रहा है उस वीक में हम स्टॉक मार्केट में देखेंगे, स्टॉक मार्केट में प्राइस कैलकुलेट करेंगे। प्राइस कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला है, ठीक है, मेथड है, उस मेथड का नाम क्या है? वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस, ठीक है। वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस लगाएँगे और इससे हमारी प्राइस निकल आएगी, ठीक। तो उस प्राइस में हम बेच देंगे। इन्होंने कहा कि हो सकता है उस वीक में कोई भी शेयर्स खरीदे बेचे नहीं गए, तो इन्होंने क्या बोला? प्रीसीडिंग। क्या बोल रखा है? प्रीसीडिंग, मतलब उस हफ्ते से पहले वाले हम देख लेंगे। तुम कहोगे उसमें भी नहीं है, और देखते चलेंगे ना, कभी तो होगा, कभी तो खरीदा होगा, ठीक है। तो जो भी पुराना होगा वो प्राइस में हम आपको भेज देंगे। क्लियर है? फिजिकल फॉर्म समझ में आया? ये क्या लिखा है? क्या होता है एस्क्रो अकाउंट? भरोसे वाला अकाउंट। हमें भरोसा नहीं है कि तुम्हारे पास पैसे हैं, तो प्लीज भरोसा दिलाने के लिए आपको एस्क्रो अकाउंट में पैसे डालने पड़ेंगे। The company shall before opening the offer, offer open होने से पहले, कौन सी मेथड चल रही है? ओपन मार्केट में स्टॉक एक्सचेंज चल रही है। कितने दिन में ओपन हो जाना चाहिए था? सात दिन। सात दिन कहां से? पब्लिक अनाउंसमेंट जहां से, वहां से सात दिन के अंदर। कितने दिन के लिए ओपन होना चाहिए? छह महीने के लिए। क्लियर है? तो जब भी ओपन हो रहा है, before the opening of the offer create करो एस्क्रो अकाउंट, क्रिएट करो एस्क्रो अकाउंट। उस एस्क्रो अकाउंट में रखो पैसा, डिपॉजिट करो, deposit in the escrow account कितना? पच्चीस परसेंट ऑफ the amount. क्या लिखा है? एयरमार्क मतलब क्या बताया था? जितना आपने डिसाइड कर रखा था, ठीक है। अब जितना आपका डिसाइड था उसका पच्चीस परसेंट डाल दो पैसा। इससे पहले टेंडर ऑफर में क्या पड़ा था, पहले ये बताओ, टेंडर ऑफर में क्या पड़ा था? इन्होंने कहा सौ करोड़ का है तो पच्चीस, अबव है तो पच्चीस परसेंट तो रखो प्लस दस परसेंट रिमेनिंग का, यही पड़ा। इन्होंने कहा ऐसे कुछ भी नहीं है, सीधा उन्होंने क्या बोल दिया, पच्चीस percent mark buy back specified in the resolution. Resolution में जो डिसाइड करेगा उसका पच्चीस परसेंट, that's it, ठीक है। वो टेंडर करोगे तो, टेंडर नहीं करे तो भैया सीधा पच्चीस, याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। इसमें कोई चेंजेस नहीं है, ये तो फ्रेश ऐसा ही है। अब आप एस्क्रो अकाउंट में भी इन दी फॉर्म ऑफ, वहां हमने पढ़ा था कि एस्क्रो अकाउंट में क्या क्या रख सकते हो, कैश रख सकते हो, बैंक गारंटी, सिक्योरिटीज और दोनों सबका कॉम्बिनेशन, ठीक है। उसकी डिटेल में हमने पढ़ा था कि कभी सिंगल हम आपको बैंक गारंटी और डिपॉजिट सिक्योरिटीज नहीं रखने देंगे, एक परसेंट तो कैश आएगा आएगा। यहाँ पे भी कुछ ऐसी बातें होंगी, ठीक है। आ जाओ, एस्क्रो अकाउंट बोलते हैं may in the form of cash deposit. आप चाहो तो क्या कर सकते हो, कैश रख दो, या तो आप क्या रखो, बैंक गारंटी। बैंक गारंटी किन के नाम पे बनती है, मर्चेंट बैंकर। किसमें बनती है, मर्चेंट बैंकर। अब इन्होंने क्या नहीं डाला इसमें, सिक्योरिटी वाला नहीं डाला, ठीक है, सिक्योरिटी वाली बात नहीं है, तो बच्चा नहीं रहेगी, सिक्योरिटी नहीं डालने का। हाँ वो उधर है, अलग अलग मेथड है ना, जो मेथड आपको फॉलो करनी है, हर मेथड की अपनी अपनी फॉर्मेलिटी है, समझ में आया। अब इन्होंने कहा कि आप वैसे ही फ्रिक्वेंटली ट्रेडेड शेयर्स खरीदने आ रहे हो, स्टॉक मार्केट से खरीदने आ रहे हो, ठीक है, तो हम आपको सिक्योरिटी में खेलने नहीं देंगे। बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई, बता रही ना, आ जाओ। है cash deposit, <laughs> cash deposit same है, ये रिपीट है, पूरा का पूरा रिपीट है। अगर कैश डिपॉजिट रखना है तो ये पूरी की पूरी हमने पावर दे रखी थी मर्चेंट बैंकर को कि वो बैंक को इंस्ट्रक्शन वगैरह देगा, मतलब पूरी power cash deposit, company shall while opening the account empower the merchant banker to instruct the bank, ठीक है, कब कब पैसे निकालना है वो, ये तो सेम बिल्कुल उसके जैसा ही है कैश। नेक्स्ट आ जाओ, अब बैंक गारंटी रखनी है तो क्या बैंक गारंटी रखनी है, इन्होंने कहा बैंक गारंटी किसके नाम पे बनेगी, पहली बात तो मर्चेंट बैंकर के नाम पे। Shall be kept valid for the कितने टाइम तक, थर्टी डेज एक्सपायरी, ये भी सेम कुछ याद आ रहा है, इन्होंने कहा था कि भैया थर्टी डेज तक तो सेम, ठीक है, टिल दी कंप्लीशन, साथ में ऑब्लिगेशन which ever is later, ये भी सेम ही है। अगर आपको याद हो हमने वहां पे पढ़ा था बैंक गारंटी रखनी है मर्चेंट बैंकर के नाम पे, जब तक क्या ना हो जाए पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म ना हो जाए, या फिर जब तक क्या ना हो जाए पूरा बायबैक पीरियड खत्म ना हो जाए, उसके तीस दिनों तक यहाँ पे बैंक गारंटी रखी जाएगी, ठीक है। एस्क्रो अकाउंट में रखा है पैसा, तुम लोगों ने ऑफर एक्सेप्ट किया तो मैं पैसा निकाल के दे दूंगी, बैंक गारंटी निकाल के थोड़ा ना दूंगी, बैंक गारंटी इसी एस्क्रो अकाउंट में संभाल के रखी जाएगी। कब तक रखी जाएगी, बायबैक पीरियड जब खत्म हो जाएगा उसके थर्टी डेज तक भी, और अगर ऑब्लिगेशन जल्दी खत्म हो गई, ठीक है, इन्होंने कहा which ever is later, हम पीरियड खत्म होने के तीस दिन का वेट करेंगे, जो बाद में होगा तब तक ये जब्त लॉक इन में चली जाएगी। क्लियर है, पक्का? Same shall not be return by the merchant banker, उन्होंने कहा कि भाई नहीं देंगे जब तक क्या ना हो जाए ऑब्लिगेशंस, रूल्स रेगुलेशन खत्म हो। तो इन शॉर्ट मिलाकर अगर बोलूं, जब तक rules regulation responsibility obligation merchant bank की खत्म नहीं होती तब तक बैंक गारंटी यहाँ पे रखी रहेगी। समझ में आया? चलिए, where a part of the escrow account is the form of the bank guarantee, अगर बैंक गारंटी रखा है आपने तो आपको लगता है कंपनी ऐसे ही बैंक गारंटी देगी? कैश टेंडर ऑफर में कितना कैश रखना था, एक परसेंट, और यहाँ पे कितना रखना है, two point five percent. Two point five percent जो भी आपका एयर मार्क्ड है, चार सौ करोड़ का एक परसेंट रखना पड़ेगा। सिंगल बैंक गारंटी से काम चलने वाला नहीं है, ठीक है, जो भी रेजोल्यूशन उस पर है बाय वे ऑफ दी फिर एज यहाँ पे आ जाओ। The amount may release realise from the escrow account. Escrow account से पैसे निकालना है, वहाँ क्या पड़ा था टेंडर ऑफर में, एस्क्रो अकाउंट से पैसे निकालने थे, स्पेशल अकाउंट में ट्रांसफर करना था, लेकिन स्पेशल अकाउंट में पैसा जो ट्रांसफर करना था एस्क्रो अकाउंट का पूरा 100% डाल देना था, 90%, 10% छोड़ना था। The amount may realise from the escrow account for making of the payment to shareholder. Shareholder को हमें पैसे देने हैं, ठीक है, तो इन्होंने कहा जो शेयरहोल्डर को पैसे देने हैं ये आप निकाल लेना, लेकिन सब्जेक्ट टू एटलीस्ट छोड़ देना, उसमें कितना छोड़ देना, 2.5% पैसा उसमें छोड़ देना। वहाँ बोला था 90% निकाल लो, एक्चुअल में वापस आओ मेरे उस वाले कल के वाले एग्जाम्पल में अगर जाओगे तो 400 करोड़ ही थे, एक तरफ 100 करोड़ था और एक तरफ क्या था 300 करोड़। इसका कितना जाना था 25%, 22.5 करोड़, ठीक है। इसका कितना है बच्चा 10% एस्क्रो अकाउंट में होना था, ठीक है। अब इसका अगर 10% एस्क्रो अकाउंट में अगर होता है, नहीं कुछ गलत लिखा क्या, नहीं मैं इसका 90% निकाल रही हूँ, ये मैंने पहले ही लिख दिया, रुक जाओ एक मिनट, ठीक है। 25 करोड़ एस्क्रो अकाउंट में है, ठीक है, और इसका 25 कितना आएगा, 10% कितना आएगा, 30 करोड़, दोनों मिलाकर क्या होता है 3 4 5, 55 करोड़ कहाँ पर है, एस्क्रो अकाउंट में है। मैं टेंडर फॉर्म की बात कर रही हूँ, ठीक है, इतना है, लेकिन रिमेनिंग मुझे क्या करना है, स्पेशल अकाउंट बनाना था, स्पेशल अकाउंट में इसका कितना 90% ट्रांसफर करना है, करो इसका 90% ट्रांसफर। वहाँ मेरा 100 करोड़ था मेरे एग्जाम्पल में कल वाले में, ठीक है, यहाँ मैंने बढ़ा लिया। हाँ, एस्क्रो में जितना कुछ भी रखा है ना, देखो एस्क्रो में 25 भी रखा है, 10 भी रखा है, पहले ये समझ में आ गया, पहले बताओ एस्क्रो अकाउंट में कितना पैसा रखा है ये समझ में आ गया, यस और नो। तो 55 करोड़ मैंने एस्क्रो अकाउंट में रखा है, एस्क्रो अकाउंट में जितना कुछ भी रखा है ना उसका 90% स्पेशल अकाउंट में डाल दो, कितना आता है 90%, 49.5, ये पूरा जाएगा स्पेशल अकाउंट में, प्लस, प्लस कितना बचा था जब आपने यहाँ पर 55 करोड़ मेरे 400 करोड़ में से एस्क्रो अकाउंट में कितना है, माइनस 55 करोड़ है, तो रिमेनिंग कितना बचता है, 3। क्या बात समझ में आ रही है? वापस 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 बता रही हूँ, ध्यान देना। 100 करोड़ वाला था वो एग्जाम्पल में 100 था। हम्म, बता रही कल का जो एग्जाम्पल था वो मैंने इजी करने के लिए 100 करोड़ लिया था, तो 100 करोड़ में बस 25 की बात हुई थी, समझ में आया? लेकिन क्योंकि अभी एग्जाम्पल मैंने क्या ले लिया 400, तो भाई इसका 25 और इसका 10 भी तो जाएगा ना, इसलिए कैलकुलेशन बड़ा हो गया। समझ में आया था? नहीं आया, कोई बात नहीं। अगर 100 करोड़ का कंसिडरेशन है, वापस 100 करोड़ का कंसिडरेशन है, अभी मेरा कंसिडरेशन 400 का हो गया, 400 में एस्क्रो अकाउंट में क्या बस 25 जाएगा, 300 का 10 भी तो जाएगा। इस समझ में आया क्या? कहीं और घूम गई अब तो। हाँ क्या क्या ए नालायक हो, आओ इधर। एस्क्रो अकाउंट में कितना पैसा जाता है, डिपेंड आपका कंसिडरेशन छोटा है कि बड़ा है। अगर मेरा कंसिडरेशन 100 का है, ये टेंडर फॉर्म की बात हो रही है, तो 25% जाता है। अगर मेरा कंसिडरेशन कितना है, 100 करोड़ से ज्यादा का है, उन्होंने कहा 100 करोड़ से ज्यादा का, मेरे एग्जाम्पल में अभी कितना है 400 करोड़, 100 करोड़ से ज्यादा है, ज्यादा है, तो 25 तो पहले 100 का जाएगा ही, जैसे मैंने बाइफर्केशन किया, ये समझ में आ रहा है, इसका तो 25 जाएगा जाएगा, रिमेनिंग का कितना जाएगा 10, तो इसीलिए मैंने इसका 10% निकाला है। लेकिन कल वाले एग्जाम्पल में मैंने क्या किया था, वैल्यू छोटी ली थी ताकि कैलकुलेशन करना आसान हो जाए। चलो छोटी ही वैल्यू लेती हूँ। अगर मैं 100 करोड़ ले रही हूँ तो सीधा क्या लेना है, 25 करोड़ एस्क्रो अकाउंट में। अब एस्क्रो अकाउंट से पैसा कहाँ जाएगा, स्पेशल अकाउंट में। तो स्पेशल अकाउंट में 25 करोड़ का 90% यही है, ठीक है। लेकिन अगर एग्जाम्पल चेंज हो गया है तो ये भी बनना चाहिए ना। आओ, अगर मेरा एग्जाम्पल चेंज हो गया है, कहाँ गया, एस्क्रो अकाउंट में कितना रखा है ये देखो ना, 55 करोड़, तो इसका 90%, दैट्स इट। समझ में आया? समझ में आया? बस एग्जाम्पल थोड़ी दो उधर देखो, बस एस्क्रो अकाउंट में कितना रखा है वो देखना है, 55 रखा है ना, इसका 90%। अब मैं कह रही हूँ, रुको रुको रुको, 400 करोड़ अगर है, अगर 400 करोड़ है, एस्क्रो में तो 55 रखा है ना, बाकी कितना बचा है बताओ? हाँ 345 करोड़, ये तो देना है। इन्होंने कहा स्पेशल अकाउंट में 55 का 90% तो दे दो, ये तो पूरा 100 दोगे ना। समझ में आ गया? बस ये सारी कहानियां बता रही थी। देखो एग्जाम में अगर आ गया कैलकुलेशन तो पता होना चाहिए, ठीक है। अब लेकिन उन्होंने क्या बोला, वहां 1% की गारंटी, बैंक गारंटी दे तो 1% भी, इन्होंने क्या बोल दिया 2.5%। लेकिन वहां और यहाँ प्लीज ये दोनों लिमिट याद रखना, ठीक। यूटिलाइजेशन यहाँ 50 लिखा है, 50% एयरमार्क्ड, ये तो बदल चुका है, 50 की जगह ये पुराना 70 है और नया 75 हो चुका है। ये 75 प्लीज उसमें अमेंडेड लिखा होना चाहिए, सेम लिखा है रिपीट लिखा है। यहाँ तक चीजें क्लियर है? याद करो हमने वहां भी पढ़ा था, अगर आपने कोई नॉन कंप्लायंसेस किया तो सेबी चाहे तो फॉरफिट कर सकती है, याद आया? और जब्ती करके वो पैसा क्या वो क्या करने वाली थी, वेरी गुड, जिन्होंने इस ऑफर को एक्सेप्ट किया था उसको देंगी और बाकी बैलेंस इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन में लगा देगी, यही था। वापस टेंडर फॉर्म, टेंडर फॉर्म जो हमने पढ़ा था, टेंडर फॉर्म बोलता है अगर आपने कंप्लायंसेस नहीं करा तो सेबी आपकी जो ये एस्क्रो अकाउंट में रखा पैसा उसे जब्त कर लेगी, फोरफीट कर लेगी। और अगर फोरफीट कर लिया तो इसका पैसा किसको दिया जाएगा, जिन शेयर होल्डर ने एक्सेप्ट किया था, और बैलेंस इन्वेस्टर। ये हमने टेंडर फॉर्म पढ़ा था। यहाँ क्या है, आ जाओ। अगर नॉन कंप्लायंसेस किया तो सेबी यहाँ भी फोरफीट कर लेगी एस्क्रो अकाउंट को, subject to maximum 2.5% amount earmark for the buyback specified. देखो एस्क्रो अकाउंट में रखा कितना था उन्होंने, अगर बैंक गारंटी रखा तो 2.5 ही रखा है। उन्होंने कहा भैया 2.5 का थोड़ा सा ध्यान रखना, इसको तो बना के रखना, मेंटेन करके रखना, सब्जेक्ट टू कंप्लायंस। वापस एस्क्रो अकाउंट में कितना रखा है, 2.5% रखा है, ठीक है। एस्क्रो अकाउंट में अगर बैंक गारंटी रखा है तो फिर 2.5 है ना, कैश है तो 25 करोड़ है ना। वापस कोई बात नहीं, एक्चुअली में एक मेथड पढ़ चुके हो, दूसरी मेथड चल रही है। दूसरी मेथड बोलती है एस्क्रो अकाउंट में कितना पैसा रखना है, क्या इसमें 10% वाली बात है? नहीं है। क्या इसमें 10% वाली बात है? नहीं है। ये बात याद रखना, दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। एग्जाम्पल में इजी करने के लिए 100 करोड़ ले रही हूँ। अगर 100 करोड़ है तो उसका 25% कहाँ रखा है, एस्क्रो अकाउंट में। क्लियर है? एस्क्रो अकाउंट में रखा पैसा सेबी क्या कर लेगी, फोरफिट। सेबी क्या कर लेगी, फोरफिट कर लेगी। क्यों कर लेगी? क्योंकि आपने नॉन कंप्लायंसेस किए है, उसका वो इधर उधर करेगी, ठीक है। लेकिन जब वो फोरफिट करेगी तो एस्क्रो अकाउंट में उन्होंने कहा 2.5% ना छोड़ के रखना, छोड़ के रखना, क्योंकि उसकी अभी हमने फॉर्मेलिटीज 2.5% क्योंकि बैंक गारंटी से भी कनेक्टेड है, इसलिए वहां पे अभी छोड़ के रखो, उसकी भी बात को ध्यान रखना। हाँ नहीं नहीं, पच्चीस, 2.5% एयर मार्क्ड का, उसमें एयर मार्क्ड ही रखा था। हाँ 2.5। यहाँ पे भी अगर तुम नोटिस करोगे वापस बैंक गारंटी जब ले रहे थे, रुको रुको, रुको, जब बैंक गारंटी दे रहे थे तो पूरा बैंक गारंटी रखना है नहीं, 2.5% एयर मार्क्ड का पूरा 100 करोड़ का आपको रखना है, ठीक है। यही उन्होंने बोला है कि प्लीज उस बात को भी थोड़ा सा ध्यान रखना जब सेबी आप फोरफीट कर रहे होगे, ये मेंटेन करके रखना, क्योंकि इसकी फॉर्मेलिटीज आगे चलकर आपको फुलफिल करनी पड़ेगी। आप एकदम खाली मत करो एस्क्रो अकाउंट को, पूरा पैसा आपका ही हुआ, लेकिन इस फॉर्मेलिटी को थोड़ा फॉर the timing रखो अभी, क्योंकि बाद में हम दे देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्लियर है? आ जाओ। लेकिन अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, सॉरी ये एक्सेप्ट लिखा है। अभी हमने क्या पढ़ा इस पॉइंट में, नॉन कंप्लायंसेस क्या तो सेबी क्या करती है, फोरफिट करती है, समझ में आ गया। फोरफिट करते टाइम पे सेबी को 2.5 वाली कंडीशन को फुलफिल करके रखनी है, मतलब उसे एकदम खाली एस्क्रो अकाउंट को नहीं रखना है, ठीक है। बाकी जितना लेना है ले लो, जिसको जो करना है करते रहो। ये अभी क्लियर है। एक्सेप्शन मतलब फोरफिट नहीं करेगी, ऊपर जब बोला है कि वो फोरफिट कर लेगी, इसका एक्सेप्शन मतलब फोरफिट नहीं करेगी, तो ये एक्सेप्शन है। Point A B C D कोई पॉइंट नहीं है, ये तुम्हारी बुक का प्रेजेंटेशन थोड़ा अजीब है, ठीक है। पॉइंट ए, बी और सी बता रही हूँ ना, पहले ए बी तो पढ़ ले, पहले वही चीज पढ़नी है, ठीक है। ए बी सी, ठीक है। पहला, फोरफिट कर सकती है, नॉन कंप्लायंसेस है, फोरफिट नहीं करेगी। कब नहीं करेगी? इन्होंने कहा volume weighted average market price, ठीक है। अभी ऊपर एक मेथड बताई थी, अभी एक मेथड बताई थी, मैंने कहा था स्टैटिस्टिक्स है ना, एक प्राइस निकाली जाती है, ठीक है। बायबैक में होता क्या है, मर्चेंट बैंकर एक अच्छा रेट कोट करेगा, तब जाके लोग अट्रैक्ट होके देंगे यस और नो। नालायक था मर्चेंट बैंकर, उसने सही कोट नहीं किया। Volume weighted average market price higher than the buyback price. Merchant banker ने जो प्राइस डिसाइड की, मार्केट में वो 600 का मिल रहा था और इसने कोट किया आओ शेयरहोल्डर मैं तुम्हारे सबके शेयर्स ना 400 में खरीदूँगा, कोई आएगा क्या? तो कोई नहीं आया, उसका बायबैक फेल हो रहा है। सेबी ने बोला कंप्लायंसेस नहीं किया तो एस्क्रो अकाउंट में रखा, मैं पूरा ले लूँगा लेकिन 2.5 छोड़ दूँगा, ठीक है। लेकिन सेबी बोल रहा है नहीं, मैं ये फोरफिट नहीं करूँगा। मार्केट में आपकी गलती के कारण प्राइस कम हुए, इस कारण से किसी ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया, तो ये नॉन कंप्लायंसेस नहीं माना जाएगा। बात समझ में आई? वापस फोरफिट नहीं होगा। क्यों फोरफिट नहीं होगा? लोगों ने नहीं खरीदा, तो ये नॉन कंप्लायंसेस थोड़ा ना है, किसी ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया, उनको तुम्हारे प्रोडक्ट में दम ही नहीं लगा। समझ में आ रहा है? हम पढ़ रहे हैं सेबी नॉन कंप्लायंसेस में फोरफिट करेगा, उसके एक्सेप्शन ये कि सेबी इसमें फोरफिट नहीं करने वाला। पहला कब नहीं करेगा? जब उसे लगेगा कि मार्केट में प्राइस अच्छी थी और मर्चेंट बैंकर ने कम कोट किया, इस कारण से नहीं खरीदा, तो ये नॉन कंप्लायंस है, ये तो कंप्लायंसेस ही है, कंप्लायंसेस ठीक चल रहा है, लोगों ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया। पहला पॉइंट समझ आया। दूसरा, जो सेल ऑर्डर था, सेम सेम ही बातें लिखी है उन्होंने, जो सेल ऑर्डर था, जो वो मैचिंग वैचिंग कर रहे थे ना, किसी ने मैच ही नहीं किया, इनएडुकेट था, डिस्पाइट जो बाय ऑर्डर था place by the company certified by the merchant bank based on the input provide by the stock exchange. In short आपका जो सेल ऑर्डर जो आया वो इनएडुकेट था, लोगों ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया, इन शॉर्ट वो यही कह रहा है। पहला दूसरा पॉइंट में ये बोल रहा है आपके शेयर्स मार्केट में नहीं बिके। पहला और दूसरा क्या बोल रहा है, आपके शेयर्स मार्केट में नहीं बिके। अब लैंग्वेज इन्होंने स्पेसिफिक होकर बताया है। पहला बोलता है क्योंकि मार्केट में प्राइस ज्यादा थी और आपकी कम थी, इस कारण से नहीं हुआ। दूसरा बोल रहा है आपका जो सेल था वो इनएडुकेट था, इतना सही था ही नहीं कि लोग को लगे कि हम इसे खरीद के अपनी ओनरशिप ड्रॉप कर दें। तीसरा उन्होंने बोला इससे मिलता जुलता any circumstances exist beyond the control, ऐसी कोई सिचुएशन जिसमें कंपनी का बस ही नहीं है, जिसमें कंपनी का कंट्रोल ही नहीं है। तो इन शॉर्ट ये तीन सिचुएशन है, इन तीन सिचुएशन में कंपनी का कंट्रोल ही नहीं है।
प्राइस ठीक नहीं लगी उन्हें, मैच नहीं हुआ, या फिर ऐसे ही मिलते जुलते सर्कमस्टांसेस जिसमें कंपनी का कंट्रोल नहीं है। तो अगर इन कारण से आपका बायबैक पीछे होता है तो ये नॉन कंप्लायंसेस नहीं है, ये कंप्लायंसेस ही है, मार्केट अप डाउन हुआ है तो हम आपके एस्क्रो अकाउंट में रखे पैसे को फॉरफिट नहीं करेंगे, आपका पैसा आपको वापस मिल जाएगा। जब सारे हम रेगुलेशन एक बार चेक कर ले तब सेबी रिटर्न कर देगा, लेकिन एक बार चेक करेगा कि सच में मार्केट ही ऊपर नीचे हुआ ना, आपकी कोई गलती तो नहीं थी, वो एक बार चेक करके फिर आपको देगा। क्लियर है? अब चौथा पॉइंट जो रीजन नहीं है वो यही कह रहा है अमाउंट ऑफ द फॉरफिट। इन्होंने बोला या तो फॉरफिट होगा या तो नहीं होगा। अगर फॉरफिट हुआ तो ये क्या बोलते हैं, डिपॉजिट का डिपॉजिट कर देना इसका पैसा, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन एजुकेशन फंड में ये पैसा डाल देना, सेबी इसको इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन के लिए यूज करेगा। फंड का नाम है ये, ठीक है। फंड को शॉर्टकट में क्या बोल सकते हैं, I P E F. समझ में आया? पक्का? अब समझ में आया नुपुर? डी वाला पॉइंट समझ में आया? रीजन नहीं तो क्या है? <laughs> चलो हाँ, पूरा एस्क्रो अकाउंट में एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग 100 करोड़ का लेते हैं। चलो 100 करोड़ है हमारा, ठीक है। एस्क्रो अकाउंट में कितना रखना है, 25%। 25% कितना होता है, 25 करोड़। अब इन्होंने कहा कि 2.5% ऑफ एयरमार्क छोड़ देना, बाकी इसमें से 25 में से जितना अमाउंट होता है उसे छोड़ देना, बाकी आप फोरफिट कर लेना, ठीक है। अब वो कुछ भी आ सकता है, हाँ ये 2.5 100 करोड़ का लिखा जाएगा, तो कितना आ जाएगा? रुको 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 रुको, पहले मुझे बताओ 2.5% किसका, 100 करोड़ का कितना होता है, कैलकुलेशन बताओ कितना, 2.5 करोड़। अब 25 करोड़ तो एस्क्रो में रखा है ना, तो 25 में से 2.5 करोड़ छोड़ देना, बाकी रिमेनिंग कितना बचता है, 23 पॉइंट जो भी समथिंग, वो फोरफिट हो जाएगा। तो लिखा है ना, रुको आ जाओ, बता रही बता रही, रुको रुको, रीड करवा रही, रुको रुको रुको, मत टेंशन लो, आ जाओ, आओ रीड करो। In the event of the non compliance, रुको रुको, लैंग्वेज से कनेक्ट होना इंपॉर्टेंट, ठीक है। In the event of the non compliances as specified above, अब जितनी भी कंप्लायंसेस बोल रखी है अगर वो नहीं होता है, SEBI may direct the merchant banker to forfeit, रुको ज्यादा मोटा हो गया, ठीक है। डायरेक्शन दिया जाएगा मर्चेंट बैंकर को to forfeit the escrow account, escrow account में रखा पैसा फोरफिट कर लो। मेरे एग्जाम्पल में 100 करोड़ का 25%, 25 करोड़ एस्क्रो अकाउंट में रखा था, वो फोरफिट हो जाएगा। यहाँ क्लियर है? Subject to maximum 2.5% of the amount earmarked for the buyback specified. Subject to बोल दिया मतलब कि इस कंडीशन का खास ख्याल रखना। सब्जेक्ट टू मतलब क्या होता है, कंडीशन, जहां कहीं भी आ जाएगा सब्जेक्ट टू मतलब ये वाली जो कंडीशंस है इसे डिस्टर्ब नहीं करना।
ठीक है, subject to maximum 2.5% amount earmarked for the buyback specified in the resolution board, जो भी है उसे छोड़कर, जब भी कोई भी चीजें आती है ना कि ये, ये करना है सब्जेक्ट टू दिस, मतलब इसे छोड़कर, समझ में आया, तो वो सब्जेक्ट टू से कनेक्ट हो रहा है। क्लियर है? एक्सेप्शन, इन्होंने क्या बोला है, इसमें बायबैक, सॉरी, इसमें आप फोरफिट नहीं करोगे, जब प्राइस हाई थी इसलिए नहीं खरीदा, आपका सेल ऑर्डर मैच नहीं हुआ, इनएडुकेट था, और तीसरा ऐसे कोई भी सर्कमस्टांसेस जिसमें कंपनी का कंट्रोल नहीं है। अगर फोरफिट हो गया तो पैसा फिर इस फंड में जाएगा। कनेक्ट है बच्चा, क्लियर है, पक्का पक्का पक्का। फिर क्या लिखा है बताओ? सेम, कुछ भी चेंज नहीं है, same as a tender offer. आओ एक बार रीड करें। The provision of the existing जो भी certificate shall be extinguish from the open market. इन्होंने कहा भैया खत्म तो करना पड़ेगा इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, फिजिकल का क्या करेंगे, डिस्ट्रॉय करने का इन द प्रेजेंस ऑफ सारी चीजें सेम है, ठीक है। कंप्लीटेड बाय द कंपनी कितने दिन के अंदर, 15 डेज ऑफ द पे आउट, ठीक है। Company shall extinguish physically destroy, ठीक है, ड्यूरिंग द मंथ, इसमें मंथ दे रखा है, ड्यूरिंग द मंथ जिसमें वो रहे 6 महीने हो रहे थे बच्चा, 6 महीने के लिए विंडो ओपन थी, ठीक है। इन द प्रेजेंस ऑफ क्या लिखा है, मर्चेंट बैंकर, और क्या लिखा है, स्टैट्यूटरी ऑडिटर। पुराने में स्टैट्यूटरी ऑडिटर है, ऑब्वियसली नए में सेक्रेटेरियल आ चुका है। On and before the 15 days of the succeeding month, कब होना है अब जाओ, इसमें ये चेंज है, सॉरी ये वाला चेंज है, कब डिस्ट्रॉय करना है, 6 महीने के लिए खुला है विंडो, पहले बताओ, इसमें 6 महीने विंडो ओपन है, लेकिन टेंडर ऑफर में हमने देखा था 10 और 5, 10 और 5, 10 पुराने में और नए में 5, इसमें कितना है, 6 महीने। अगर ये 6 महीने के लिए ओपन है तो इन्होंने कहा इस 6 महीने में खरीदना बेचना तो पूरे महीना चल रहा था ना, डेली डेली अपडेट देना था स्टॉक एक्सचेंज को, है ना। अब इन्होंने कहा जब भी आप करोगे इन 6 महीने में, इन्होंने बोला पूरा एक एक मंथ का उठाना, ड्यूरिंग द मंथ, किसी भी मंथ में आपने पे आउट किया, वहाँ से आप 15 दिन के अंदर क्या करना बच्चा, एक्सटिंग्विश फिजिकली डिस्ट्रॉय कर देना वापस। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ठीक है, 6 महीने लेते प्रॉपर आ जाओ, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये 3 महीने 6 महीने हैं। आओ लैंग्वेज एक बार फिर से रीड करें। वेरिफिकेशन और एक्सेप्टेंस कंप्लीट, वेरिफिकेशन के लिए उन्होंने क्या बोल दिया, 15 दिन लेना, ये टेंडर ऑफर से चेंज है। Company extinguish physically destroy the security certificate during the month, during the month in the presence of the merchant, same ये before the 15 days of the succeeding month. अब आपका एक महीने में जितना कुछ भी हो रहा है 15 दिन के अंदर अंदर क्या कर देना, खत्म कर देना। जनवरी में आपने जितने भी शेयर्स लिए, समझना, जनवरी में आपने जितने भी शेयर्स लिए तो जनवरी महीने की सारी की सारी चीजें सक्सीडिंग मंथ, सक्सीडिंग मंथ कौन सा है, फरवरी, उसके 15 दिन मतलब 15 फरवरी तक डिस्ट्रॉय करते रहो। ऐसे नहीं कि 6 महीने में पूरा इकट्ठा करो बाद में डिस्ट्रॉय करेंगे, ऐसा नहीं कह रहे वो।
उसमें पांच दिन के लिए विंडो ओपन थी, तो इकट्ठा करके डिस्ट्रॉय करो। इनमें यहाँ पे क्या बोला उन्होंने, हर महीने महीने में पंद्रह पंद्रह दिन में कर लेना। तो जनवरी का पंद्रह फरवरी तक, फरवरी में जो खरीद रहे हो उसका पंद्रह मार्च तक, इस तरीके से हर महीने के सक्सीडिंग के पंद्रह दिन के अंदर अंदर डिस्ट्रॉय डिस्ट्रॉय कर लेना इन उनके प्रेजेंस में। बात समझ में आई? पक्का? द कंपनी शैल इंश्योर सारी की सारी चीजें सेवन डेज, ठीक है। अब ये तो थी पुरानी, इसमें एक छोटा छोटा अमेंडमेंट, ठीक है। आओ छोटा छोटा अमेंडमेंट, रुको तो नालायक, छोटा अमेंडमेंट अभी कर लो ताकि दिक्कत ना हो। ये सेम है, यहाँ पहला अमेंडमेंट पहले बता चुकी हूँ, फिफ्टी जगह सेवेंटी, ठीक है, और फोर्टी परसेंट वाली बात हाफ इनिशियल, जो भी उन्होंने इनिशियल हाफ में बोला, ठीक है। हाँ, लेकिन वो नया आया है एक्चुअल में, वो एकदम ही नया आया है, वो पॉइंट ऐड किया गया, ठीक है। हाँ वो मैं भेज दूंगी, मत लोड लो, ठीक है। आ जाओ, फिर क्या बोला, पहला ये क्या लिखा है, कंपनी बायबैक करिए नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल, इसे क्रॉस नहीं किया, इसे खत्म नहीं किया है, इसके बाजू में एक एडिशनल दे दिया है, इसके बाजू में एक एडिशनल दे दिया है, वो भी पॉइंट है और एक extra point. For the purpose of buyback through stock exchange, separate window will be created by the concerned stock exchange. Such window remain open. कुछ बताया उन्होंने, बस लिख दिया। सेपरेट विंडो ओपन रहेगी और उतने टाइम तक के लिए ओपन रहेगी जो भी स्पेसिफाइड है। आगे चल के उन्होंने for the purpose of buyback stock exchange, समझो, separate window will be created. Stock exchange ने ओपन स्टॉक एक्सचेंज को धीरे धीरे वो खत्म कर रहा है, तो क्योंकि इसे धीरे धीरे खत्म कर रहा है तो इसके लिए एक अलग से बंदोबस्त करके रखा है, ठीक है। सेपरेट विंडो ओपन करके रखा है और जो विंडो है ओपन रहेगी वही छह महीने और जो भी हमने पढ़ा, ठीक है। सारी चीजें सेम सेम सेम। अब ये, ये तो समझ में आ गया है, ये तो समझ में आ गया है। पब्लिक अनाउंसमेंट पुराना बोलता था बस सेबी को, ये क्या बोलता है सेबी, स्टॉक एक्सचेंज, सारी चीजें सेम है। ये, ये तो पढ़ा दिया, ये तो पढ़ गया है, ठीक है। आ जाओ वेरी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट, ये वाला थर्ड का, ये इसमें ज्यादा अमेंडमेंट नहीं है, बस इतना ही है। हाँ बच्चा बिल्कुल तो है ही, ये तो है ही है, ये तो है ही ना। एक तो मेथड्स भी इतनी सारी है ना, देखो बच्चा कितनी मेथड्स है, तीन मेथड्स। तो मैंने बोला ना कंफ्यूजन होगी तो फिर क्या लेना हमेशा, जो मैनेज कर पा रहा है वो करे, ना करे तो वो फिर न्यू में स्विच होगा, ठीक है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ वापस, सबसे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है ये। आओ, अभी हमने क्या पढ़ा था, कितने दिन के अंदर ओपन हो जानी चाहिए थी विंडो, ठीक है, सात दिन के अंदर ओपन हो जानी चाहिए और छह महीने तक ओपन होगी ना। आओ थोड़ा सा आप समझो, क्योंकि इसे फेस आउट तरीके से खत्म कर रहे हैं, ये वही ओपन मार्केट है जिसे फेस आउट खत्म किया जा रहा था। पहले बताओ हमने क्या बोला था, ओपन मार्केट से जाना तो पंद्रह परसेंट ही लेना। कुछ याद आ रहा है? कुछ याद दिलाती हूँ, रुको। अरे यार ये आज क्या ये कुछ याद आया?
ऑड लॉट खत्म हो गया है, इसको फेस आउट किया जा रहा है। तो जब फेस आउट किया जा रहा था तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, ये फोर है और ये फाइव है, ठीक है, पंद्रह परसेंट। नेक्स्ट ईयर उन्होंने क्या बोला, दस परसेंट, फिर उन्होंने क्या बोला, पाँच परसेंट। ये समझ में आया? पहले बताओ ये समझ में आया? तो धीरे धीरे जब ये खत्म हो रहा है तो इसके लिए इन्होंने यही बोला कि अब हम इसको क्या करने वाले हैं, समझना, धीरे धीरे इसका टाइम भी कम करने वाले हैं। अभी जो आपने पढ़ा, क्या पढ़ा, छह महीने। छह महीने ड्यूरेशन किसके लिए था, थर्टी फर्स्ट मार्च 2023। अभी आप ट्वेंटी फोर में हो, अगर अभी बीइंग अ सीएस आप काम करते हो तो ये वर्किंग डेज छह महीने से कम कर कर सिक्सटी सिक्स। समझ में आया? मतलब विंडो चार दिन के अंदर, जैसे हमने यहाँ पढ़ा था ना, विंडो सात दिन के अंदर ओपन होनी चाहिए और छह महीने तक ओपन रहेगी। चेंज होकर उन्होंने क्या बोल दिया है, चार दिन के अंदर होनी चाहिए और सबके लिए बोल दिया चार दिन, अब बोल दिया सबके लिए चार दिन, अब सात तो खत्म ही कर दिया। पहला जो थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 उसमें छह महीने, अभी ट्वेंटी फोर है तो इसमें सिक्सटी सिक्स वर्किंग डेज। अब जब तुम कब चले जाओगे, 2025 में चले जाओगे तो बाईस दिन, और उसके बाद तो अलाउड ही नहीं है फ्रॉम दी, हाँ नहीं करना, एग्जाम में तो आएगा ना, इसलिए पढ़ना है <laughs> एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, है ना। तो पच्चीस two thousand first April two thousand twenty five में बोल दिया, फिर ये खत्म हो जाएगा। प्रैक्टिकली तुम इसे नहीं देख पाओगे, प्रैक्टिकली ये खत्म हो चुका होगा। हाँ हाँ, ओपन मार्केट को ही खत्म कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे। हाँ, टेंडर बचेगा, ऑड लॉट तो खत्म है। ओपन में स्टॉक मार्केट को खत्म, ओपन का बुक बिल्डिंग है अभी, उसकी भी प्रोसेस पढ़ेंगे ना। पहले बताओ यहाँ तक चीजें क्लियर है? चलेगा चलेगा चलेगा। लेकिन अगर नोटिस करो इसमें अमेंडमेंट कम था। पहला इसमें दस पचास की जगह क्या बोला, सेवेंटी फाइव, और फिर यहाँ एक था अमेंडमेंट, वो तो कॉमन ही है, है ना, वो तो कॉमन है। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट ये है एक्चुअल में इसका, ठीक है। अगर ये दो समझ में आ गया, बुक बिल्डिंग चिल्लर है, बुक बिल्डिंग पूरे से समझ में आएगा, और तुम लोग कहोगे दीदी सबसे अच्छा बुक बिल्डिंग था, लेकिन ऐसा क्यों नहीं, अभी पढ़ा रहे क्योंकि कनेक्टेड है। मैं बुक बिल्डिंग वापस से पढ़ा दूँगी, फिर से रिवाइज करा दूँगी, लेकिन आज चू-, क्योंकि चीजें कनेक्टेड है मैं आज ही पढ़ाने हूँ, चाहे दिमाग में जाए चाहे दिमाग में ना जाए, मंडे फिर से रिवाइज हो जाएगा, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। पूरा रिवाइज कराऊँगी, तीनों मेथड रिवाइज कराऊँगी मंडे को, करना पड़ेगा। चलो यहाँ नोटिस करो, एक ही अमेंडमेंट है बस है, अमेंडमेंट मतलब सारी चीजें सेम है, ये पूरा हट गया, इसकी जगह एक नई चीज है, ठीक है, इसकी जगह लेकिन नया चीज है। चलो आओ, लोड बिल्कुल मत लो, आ जाओ। क्या पढ़ रहे हैं बुक बिल्डिंग?
सेम कॉपी पेस्ट, या तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा या तो बोर्ड रेजोल्यूशन, रिपीट, ठीक है, पक्का? हाँ, book building, book building same same, उन्होंने लिखा नहीं लेकिन वो सारी चीजें सेम है, ठीक है। चलो वापस आते हैं। फाइलिंग डिस्क्लोजर, इन्होंने कहा अपॉइंट करो मर्चेंट बैंकर को, पब्लिक अनाउंसमेंट करो, फिर 87 days prior to commencement of the buyback आपको क्या करना है, डिटेल बुक बिल्डिंग की प्रोसेस भेजनी है। इन्होंने कहा कि बुक बिल्डिंग करोगे इसकी पूरी डिटेलिंग भेजो, इसकी जगह चीजें चेंज हो गई है तो इसको अभी थोड़ा सा लाइट लो, चेंज में बताऊँगी, ठीक। एस्क्रो अकाउंट लिखा है, एस्क्रो अकाउंट क्या था, भरोसा वाला account. Deposit of the amount, सीधा इन्होंने क्या बोल दिया, टेंडर ऑफर जैसा है, मतलब वही 1% वाली बात याद रखना, ठीक है, वही 25 और 10% tender offer. Deposit in the escrow account before the date of the opening of the escrow account में पैसा डाल देना, ठीक है। रेफरेंस ऑफ द मैक्सिमम जो भी प्राइस होगा, amount deposit escrow account determine. अब इन्होंने ये बोल दिया मैक्सिमम प्राइस, समझो बुक बिल्डिंग क्या होता है बच्चा, बुक बिल्डिंग में प्राइस डिसाइड नहीं है, हम कह रहे हैं, हाँ वेरी गुड, हम कह रहे हैं हमारी जो प्राइस है 100 से 120 के बीच में होगी। तो उन्होंने कहा एस्क्रो अकाउंट में पैसे कैसे डाले, इन्होंने कहा सुनो मैक्सिमम क्या है 120 ना, 120 का ध्यान रखना, उसका 25% निकालना। समझ में आया? देखो क्या लिखा है, अमाउंट जो डिपॉजिट होगा ना तो रेफरेंस क्या लेना, मैक्सिमम प्राइस, क्योंकि तुम तो नाटक करोगे 100 लोगे, हम तो चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा पैसा डालो एस्क्रो अकाउंट में, तो मैक्सिमम प्राइस 120 का लेना और डाल देने का। Cash escrow account, merchant banker, सारी की सारी चीजें सेम है। Filing of the SEBI, SEBI को 2 दिन के अंदर फाइल कर दो पब्लिक अनाउंसमेंट से, same. Book building, electronically link, trans, ये देखो अब जनरल बात लिखी है। बुक बिल्डिंग जो प्रोसेस है इलेक्ट्रॉनिकली तरीके से होगा, जो लिंक्ड होगा ट्रांसपेरेंट फैसिलिटी, मतलब सारी चीजें सही से चल रही हो in general. Number of the bidding centre, general बात है, बिडिंग सेंटर मतलब जहाँ पे आपका इन्विटेशन आएगा, 100 से 120 के बीच में कितने में खरीदना चाहते हो, किसी ने बोला 100, किसी ने बोला 110, किसी ने बोला 115, तो ऐसे बिडिंग सेंटर ओपन कर रखे पूरे ऑल ओवर इंडिया में कितने ओपन रखो, not be less than 30 तो मिनिमम खोल के रखो। ये सारे बिडिंग सेंटर कोई नहीं बैंक्स होते, प्रैक्टिकली बताऊँ तो कौन होते हैं बैंक्स। एसबीआई बैंक से बात कर ली, तुम एक बिडिंग सेंटर, तुम एक बिडिंग, ताकि किसी को भी दिक्कत हो तो एसबीआई बैंक से बात कर कर ये फैसिलिटी अडॉप्ट कर ले। अलग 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 सेंटर पूरे ऑल ओवर इंडिया में कंपनी को मर्चेंट बैंकर बस अपॉइंट करना है। मर्चेंट बैंकर एक इन्वेस्टमेंट बैंकर है, इसने ऑल ओवर इंडिया में पूरी की पूरी बिडिंग सेंटर्स ओपन करवा के रखे। हाँ, तो ऐसे काउंट करके हर ब्रांच अलग अलग 4 5 दे 10 ऐसे हो जाएँगे, ठीक है। अगर किसी इन्वेस्टर को बिडिंग करने में दिक्कत हो रही है, वो सही तो पूछ रही है, चुप रहो ना लायक। अगर कोई बैंक में मुझे बिडिंग करनी है, तुझे बिडिंग करनी है, ठीक है, अब तुझे अगर बिडिंग करनी है तो बैंक में जाके अपनी क्वेरी जनरेट कर सकती है, वो ऑनलाइन करने में तुम्हारी हेल्प करेगा, ठीक है, बिड करने में, हाँ बिडिंग करने में आपकी हेल्प करता है, ठीक है। सेंटर्स ओपन है, एक इलेक्ट्रॉनिक लिंक कंप्यूटर होगा कंपनी के पास जिससे बिडिंग का पूरा काम चलवा रहा है, टर्मिनल एट द सारे बिडिंग सेंटर से वो कनेक्टेड होगा। मतलब अगर इन्वेस्टर ने किसी बैंक में जाकर वो बिडिंग की हेल्प ली है तो वो सीधा मुझे इस इलेक्ट्रॉनिकली सिस्टम में दिखेगा, वो बस प्रैक्टिकली बता रहे हैं। ऑफर जो बायबैक का है रिमेन ओपन, इसका ड्यूरेशन क्या है? 15 से 30 दिन के लिए। सबसे पहली मेथड नया, 5 दिन के लिए विंडो ओपन। दूसरी मेथड हमने पढ़ी स्टॉक एक्सचेंज, 6 महीने, फिर उस 6 महीने 4 दिन के अंदर ओपन हो जाने, ओपन कितने टाइम तक रहेगा? 6 महीने तक। फिर उन्होंने कहा कि भैया 66 22 डेज, हाँ हाँ, अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, 15 से 30 दिन के अंदर, ठीक है। नहीं ये नहीं है, कुछ भी अमेंड नहीं है इसमें। Merchant banker and company determine the buyback price, वो डिसाइड करेगी, एक कट ऑफ प्राइस डिसाइड होती है। फाइनल प्राइस ही है वो जो मर्चेंट बैंकर डिसाइड करता है, वो क्या होती है, हाईएस्ट प्राइस जो भी ज्यादातर लोग जिस प्राइस को ज्यादातर बोल रहे हैं, ज्यादातर लोग अगर 120 बोलो तो 120 ही फाइनल हो जाएगा। मान लो आस्था ने अपना इनविटेशन दिया, इसने ऑफर में लिख के दिया कि दीदी मैं 100 रुपए में खरीदूंगी, तो श्रेयस ने बोला मैं 110 में, तुमने बोला 115 में, किसी ने बोला 120 में, हाईएस्ट जिसका जो होगा वही फाइनल होगा। ज्यादातर लोगों ने 120 बोला, जितने ज्यादा लोगों ने बोला, ठीक है, मेजोरिटी देखा जाएगा, जो फाइनल होगी उसे हम कट ऑफ प्राइस बोलते हैं, ठीक है। वो प्राइस सबको दी जाएगी। आस्था ने बोला था मैं 100 रुपए में भी खरीद, मैं 100 रुपए में भी अपना बेच दूँगी, ठीक है। अनन्या ने बोला था 115 में, ठीक है, लेकिन हाईएस्ट लोगों ने कितना बोला, 120 ने, ठीक है। उसका एक प्रोसेस होता है, बुक बिल्डिंग प्रोसेस सीखेंगे, ठीक है। तो कंसेप्ट क्या होगा ज्यादा, लेकिन हर कोई ज्यादा बोलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट तो सुना होगा, तुम लोग की एप्लीकेशन आएगी, किसी ने बहुत लेट लेट बोला तो उसको नहीं बोला जाएगा, ठीक है। तो एक कट ऑफ प्राइस होती है, एक विंडो शटर गिर जाता है कि भैया जैसे इतने सारे लोग इकट्ठा हो गए तो एक सेक प्राइस, ये टेक्निकल है, इसमें क्वेश्चंस भी आता है, दिखाऊँगी, इस टेक्निकलिटी में मत जाओ अभी। बस उन्होंने बोला एक प्राइस जो फाइनल होगी मर्चेंट बैंकर इसे फाइनल करेगा और सबको एक जैसे देगा, भले ही सामने वाले ने, कुछ लोगों ने 100 बोला था, कुछ ने 120 बोला था, कट ऑफ प्राइस फाइनल भी 120, लेकिन मिलेगा सबको 120 ही, भले किसी ने 100 भी बोला हो, ठीक है। वेरिफिकेशन वगैरह सब करो, ठीक है। Opening of the special account, payment वगैरह डालो। इन्होंने कहा भैया सेम कॉपी पेस्ट किसकी तरह, टेंडर ऑफर की तरह करो, मुटाटिस मुटेंडिस अप्लाई, एक्सटिंग्विश सेम टेंडर ऑफर की तरह। मतलब book building process almost tender offer की तरह ही है। इसीलिए अब अगर मैं कहूँगी कि मेथड है जो एक्चुअली में अब एग्जिस्ट करेगी, टेंडर ऑफर करेगी और बुक बिल्डिंग करेगी, लेकिन बुक बिल्डिंग में भी आधे से ज्यादा बातें किसकी है, टेंडर ऑफर की। तो मेन है टेंडर ऑफर, इसीलिए उसमें बहुत ज्यादा डिटेलिंग पड़ा है। बाकी सब में आप पुराना साइड रखो, ठीक है, बस नया पढ़ो। लेकिन एक लौता टेंडर ऑफर है जिसमें नया पुराना दोनों पढ़ना पड़ेगा। चीजें समझ में आई? और वही बहुत, हाँ, वो इसीलिए मैंने उसको इतने शिद्दत से याद भी करवाया, ठीक है। उसका नया पुराना बस बनाने को कहा ना। अब जितनी भी बनानी है मेथड जो आपको बनानी है वो किसकी बनानी है बच्चा, नए वाले की बनानी है, पुराने वाले को हटा दो। बात समझ में आ गई?
बस न्यू, ठीक है। और न्यू में भी मैंने सबसे इंपॉर्टेंट क्या बताया, वो जो डेज है ना, छह महीने, सिक्सटी सिक्स, then twenty two, ठीक है, पंद्रह परसेंट, then दस परसेंट, पाँच परसेंट, क्या चल रहा है पता है ना, क्या है, क्या है, मैक्सिमम कितना पेज आउट कर रहे हैं। तो ये दोनों सबके कौन से ओपन मार्केट, लेकिन ओपन मार्केट का स्टॉक एक्सचेंज याद रखना, ठीक है। चलो वापस रुको, तो पूरा कंप्लीट रिवीजन आओ। मेथड बच्चा अच्छे से स्मूथली खत्म करो ना, क्यों थोड़ा थोड़ा छोड़ के जा रहे हो, ठीक है। मेथड, चुप रहो। मेथड पहला हमने क्या पढ़ा, टेंडर, ठीक है। टेंडर ऑफर, क्योंकि आपने नया पुराना दोनों अच्छे से नोट्स बना लिया है, ठीक है, तो इसलिए इसको रिपीट नहीं करा रही, ठीक है। अब आ जाओ ओपन, और कौन सा था, ऑड लॉट तो खत्म ही है, उसमें तो टेंडर ऑफर ही बोला है, ठीक है। तो अपन बस किसकी बात करेंगे, ओपन मार्केट के दो हैं, एक है स्टॉक एक्सचेंज और दूसरा है बुक बिल्डिंग, ठीक है। चलो आ जाओ स्टॉक एक्सचेंज का क्या बोलता है। सबसे पहले चीजें सेम है, मुझे इसका भी चाहिए तुम्हारे उसमें, ठीक है। बोर्ड रेजोल्यूशन और स्पेशल रेजोल्यूशन सेम है, वहाँ से दो दिन के अंदर क्या करना था, दो दिन था ना। फिर उसके बाद क्या करना था, ये तो सारी चीजें सेम थी, सीधा ओपनिंग में आ जाओ ना। इसमें बीच में कुछ लफड़ा था क्या, कुछ था ही नहीं। लेटर ऑफर है क्या, डिस्पैच को कोई नाटक है क्या, कुछ है ही नहीं, ठीक है। सीधा ये क्या कह रहा है भैया, कितने दिन के अंदर, नया बोलो इसका, ये तो पुराना था, चार दिन के अंदर, फोर वर्किंग डेज के अंदर क्या करना है, ओपन हो जाना चाहिए, ठीक है। और अगर ओपन होगा तो कितने महीने के लिए, छह महीने। अब इसमें चेंज है सिक्सटी सिक्स वर्किंग डेज, इसका क्या है, अब बोलो चीजें आसान हो गई, इसलिए कह रही थी ये समझ लो, ठीक है। अब इसके बाद बुक बिल्डिंग में आ जाए। बुक बिल्डिंग में क्या बोला है कि सारी चीजें क्या है, खत्म, इतना ही तो था। इसके बाद हाँ वेरिफिकेशन पेमेंट था, सॉरी वेरिफिकेशन पेमेंट कितना था, आ जाओ। वेरिफिकेशन एस्क्रो अकाउंट तो पहले ओपन हो जाएगा ना, कब हो जाएगा ओपन, ऑन बिफोर, बिफोर लिखा है, मतलब कि जब भी आपकी विंडो ओपन होगी वहाँ से पहले, मतलब जो ये छह महीने ओपन हो जाएँगे उससे पहले हो जाना चाहिए। तो बीच में ऐसे लिख दो कि इसके बीच में ही एस्क्रो अकाउंट भी ओपन हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद शेयर्स आ गए, इसका क्या करना था फिर, फिजिकली डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। कैसे डिस्ट्रॉय करना था, इन्होंने कहा जब भी पेमेंट करोगे, वेरिफिकेशन भी था, वेरिफिकेशन भी था, बताओ जाओ चेक, वेरिफिकेशन भी था ना, वेरिफिकेशन एक्सेप्टेंस, वेरिफिकेशन कितना था, 15 दिन। ये एक्सटिंग्विश सर्टिफिकेट देखो यहाँ पे, the verification of the acceptance shall be completed by the company within 15 days of the payout. इन्होंने कहा जब ये एक्सेप्ट हुआ हमने पेमेंट कर दिया तो वेरिफिकेशन फटाफट देख लो, ठीक है। तो 15 दिन के अंदर क्या करना है, वेरिफिकेशन करना है। कहाँ थी अब ये, कहाँ चली गई भगवान, हाँ मिल गई मिल गई। <laughs> चलो हाँ, 15 दिन के अंदर क्या करना है, वेरिफिकेशन पेमेंट कर दो, ठीक है। इसके बाद खत्म भी तो करना था। इन्होंने कहा देखो ये 6 महीने का ड्यूरेशन ना बहुत बड़ा है, ये 6 महीने का ड्यूरेशन बहुत बड़ा है, ये 6 महीने, इन 6 महीने में जब जब एक एक महीना आएगा इसी की नेक्स्ट सक्सीडिंग मंथ की 15 डेज में खत्म करते चलो। समझ में आया? समझ में आया? अच्छा हटा दो ये काला काला, बस मैं बताना चाह रही हूँ कि 6 महीने बहुत ज्यादा है, जो ये 6 महीने है ना ये बहुत ज्यादा है। रुको, हाँ हाँ आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही। चलो बस हो गया, पढ़ना ही नहीं है तुम लोग को। हाँ नहीं आ रहा, आया। 6 महीने बहुत लंबे, तो इसी 6 महीने के अंदर ही पेमेंट हो रही है, इसी 6 महीने के अंदर डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो सब इसी के अंदर हो रहा है, इसलिए मैंने ऐसा 6 महीने ऐसे लगा दिया। जब ये 66 हो जाएगा, जब ये 22 डेज, तो कम कम होता जाएगा। क्लियर है पक्का? फिर बुक बिल्डिंग तो पूरा टेंडर ही था, तो ये एक बार खुद से गो थ्रू कर लेना। आज की सभा, हाँ हाँ सेकंड पॉइंट, हाँ रुको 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 रुको, कोई सभा समाप्त नहीं, रुको। ये वाला जो था बस एक चीज अमेंड हुआ था। अच्छा, कंपनी में buy back its share from existing shareholder through book building process. Book building process समझ में आ गया, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम प्राइस होती है। फाइलिंग रिक्वायरमेंट बोलता है company authorise by the SR या फिर बोर्ड जो भी है अपॉइंट करेगा merchant banker, public announcement within 2 working days from the approval the board. Same लिखा है, 2 दिन के अंदर अंदर आपको ये सब करना है। डिस्क्लोज सेम लिखा है, ये actually book building process within 7 working days from the date of the public announcement. Commence हो जाना चाहिए, ये तो सेम ही है। ये 7 वर्किंग डेज, ये एक्चुअल में रुको बुक बिल्डिंग पढ़ रहे, क्या पढ़ रहे हैं, बुक बिल्डिंग बंदी हो गया, अच्छा बैटरी खत्म हो गई, चलो वापस वापस book building same tender offer जैसा था, बस उन्होंने कहा टेंडर ऑफर जैसे में बस एक चीज डिफरेंस है, वो डिफरेंस क्या है, 7 दिन के अंदर अंदर जब भी पब्लिक अनाउंसमेंट किया वहां से 7 दिन के अंदर आपका ओपन हो जाना चाहिए। फिर टेंडर ऑफर जैसा ही वो 5 दिन ओपन रहेगा, ये वो सारी चीजें, ठीक है। ये एक बार मैं भेज दूंगी नोट्स, प्लीज एक बार रीड करना, नहीं समझ में आएगा मंडे पूरा फिर से रिविजन है इस चैप्टर का, और एक दो पेज ही बचे उसे पूरा खत्म करेंगे। आज की सभा समाप्त।